तो आज हमनों play करने वाले हैं G Major 7 Caud तो इसको play करने के लिए हम लोगों रखना है 1st string के 2nd fret पर 1st finger and 2nd string के 3rd fret पर रखेंगे 3rd finger and 6th string के 3rd fret पर रखेंगे 2nd finger बट हम लोगों एक चीज़ का ध्यान देना है हम लोग को ऐसे इस तरीके से फिंगर को रखना है सिंग स्टिंग पर कि नीचे आली स्टिंग म्यूट हो जाए इसका साउंड ना है मलब इस तरह से कर्वनी करना है साउंड नहीं आने देना है, इसको हलका सी नीचे की तरफ रखना है, ताकि इसका साउंड व्यूपल म्यूट हो जाए So this is your G major 7 chord झाल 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 झाल